मुरादबाद के रामगंगा विहार इस्तिद दिवाइन होमियोपेथिक वेलफेर सोसाइटी द्वारा डेंगू से बचा हुए तो निशुलक दवाईयों का वित्रण करने के लिए एक कारिक्रम का आयोजन कराया गया कारिक्रम के मुख्य आती थी एस्पिसिटी अकलेश बदार्या ने पहुच कर निशुलक दवाई वित्रण कैम्प का फीता काट कर शुभारम किया और सभी आयोजुकों को बढ़ाई दी कहा कि समाथ सेवा के लिए लगतार आपकी सोसाइटी द्वारा जो काम किये जा रहे हैं उसकी जितनी भी सरहना की जाए वे कम है मुरादबाद में लगतार मरीजों की सेवा करने के साथ जरूरत मन व्यक्तियों को मदद पहुचाने के लिए काम किया जा रहा है इस अफसर पर ये जानकारी दी गई कि सुर्गे डॉक्टर अशोक रस्ताओगी की याद में लगतार समाथ सेवा की कारियों में बच्रोड कर भाग लिया जाता है इसे अफसर पर डेंगू से बचाव हेतू निश्चुल का दवाईया वित्रुन का एक कैम्प आयोजित कराया गया जिसमें जरूरत मन व्यक्तियों को दवाईया वित्रुत करने के लिए काम किया गया इस कारे में सोसाइटी की सभी सदस्यों का भरपूर योगदान रहा इस कैम्पें डॉक्टर सुधार रस्तोगी डॉक्टर अशोक रस्तोगी डॉक्टर शरद रस्तोगी का भरपूर योगदान रहा करते हैं उसमें स्वास्त परिक्षा एवम साथ साथ दवा का विद्रन फिरी ओफ कॉस्स करते हैं आज पिछले कई सालों से हम आप लोग को पता है कि डेंगु बहुत भैवा बिमारी है और बहुत से लोग उससे ग्रसित होते हैं उससे बचने के लिए देंगु प्रिवेंट मेंदिसिन बचाफ के लिए लोगों को शिवे में बाती है सर आगे हिलाने लेकार प्रियास हो और पिकियाँ है वह नहीं हों यह जिसी महीने अपकोनद छुट नहीं कि नहीं आर्फ है कि अबीधिन फिर्पर प्रह मालूम है कि होमपैथी कितनी कारगर मेडिसिन है, कितने असाध्य लोगों के लिए ये काम आती है लोगों को ये मालूम है किसे सर्दी जुखाम खासी हो तो हम होमपैथी ले ले ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आज की तारीक में होमपैथी बहुत एल्वांस हो गई है बहुत से असाध्य रोग जैसे की डियाबिटीज, हाइपर टेंशन, इवन कैंसर तक में होंपैती बहुत कारगर होती है मैं लोगों से यही अपील करूंगा कि वो जरूर होंपैती अपना है